हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको Old Man and the Gun ये एक true story explain करने वाला हूँ ये 2018 की Hollywood movie है ये movie best है For a Stucker पर ये एक चोर था और इसने पुरे लाइफ में सिर्फ चोरी ही की थी ये 18 वार जेल से फरार हो चुका था ये बहुत interesting story है तो चलिए इसे explain करना start करते है movie start होती है और हमें एक old man bank में आतवा दिखता है वहाँ जो counter वाली होती है उसे counter में जो सब पैसे होते है ये सब उसे दे देती है इसके बाद शान्दी से उस bank से चला जाता है कार में बैटता है और वहाँ से फरार हो जाता है यही forest गर है इसने अभी-भी चोरी की है इसके बाद headphones होते है उसे अब पुलिस क्या-क्या कर रही है ये सब सुना ही देता है पुलिस का रेडियो पुरा इसे यहाँ सुना ही देता है पुलिस को जिस गाड़ी पर शोगता है वो गाड़ी भी ये चेंज कर लेता है अलग गाड़ी में चलने लग जाता है आगे चलकर इसे पता चलता है कि जिस कार में हो है इसके बारे में पुलिस को पता चल चुका ह ये फिर जब highway से जा रहा होता है तो वहाँ उसे एक और रोड साइड पर उसकी गाड़ी खराब होई है ये उसे दिखता है वो फिर ये गाड़ी रोक लेता है पुलिस अगर गाड़ी को fine करेगी तो वो चलती गाड़ी को fine करेगी यहां रुका हुआ है तो इस पर कोई शक न पर कारे में कुछ भी पता नहीं होगा यह कहता है कि मुझे कोई भी आईड़ा नहीं है इसके बाद इसे lift देता हुआ में दिखता है इस औरत का नाम Jewel होता है Forrest Jewel से बुचता है कि कहा तुम जा रही थी यह कही थी है कि मुझे पता नहीं सिर्फ में निकल बड़ी थी दिखते हैं, जोल उसके बारे में और भी बाते कहती है, उसके पास एक बड़ा साहूस है, जिसमें उसके पास थ्री होसेस है, फोरस definition कहता है कि मेरी इच्छा है कि कभी मुझे भी होस राइड करने है, फोरस ने जोल को कहा होता है कि वो Cinx Man है, उसके प्षाया कि अच्छे से नहीं देबाता, वो कहता है, मुझे सेल्स के बारे में कुछ भी पता नहीं है, वो बोलता है कि अगर मैंने सब को सच तस तुम्हें बता दिया, तो तुम फिर से मुझे नहीं मिलोगी, जोल कहती है, कि तुम्हें लगता है कि मैं तुमसे फिर से मिलोंगी, ये फिर सोचती है और उसका नमबर एक कार्ड पर लिख कर उसे दे देती है Forrest भी पैन लेता है और वो रॉबरी करता है इसा वो कार्ड बोर पर लिख देता है Jule पर इस पर बिलियू नहीं होता वो कहती है कि अगर तुम सच मुच में सब काम करे होगे तो मुझे प्रूफ करकर दिखाओ Forrest कहता है मैं प्रूफ तो कर सकता हूँ पर मुझे करना नहीं है Jule को बिलियू हो जाता है कि यह जो सब कह रहा है यह सब जोट कह रहा है वो उसे बुछती है कि क्यों नहीं तुम प्रूफ कर सकते यह कहता है कि यहाँ इस रेस्टॉर्ण में कुछ प्रूफ करना यह मेरा स्टाइल नहीं है यह फिर कहता है कि जिस जगा मुझे रॉबरी करने होती है वहां 3-4 दिन पहले में जाकर आता हूँ मुझे किस औरत से या आदमी से पैसे लेने है इसका मैं पूरा स्टडी करता हूँ इसके बाद 3-4 दिन मैं उस पर नज़र रखता हूँ और फिर जब मुझे लगता है कि आप राइट मुवमेंट है तब मैं आंदर जाता हूँ और सब पैसे लेकर आता हूँ वहाँ जनरेल लड़की ही होती है मैं उसे कहता हूँ कि बहुत ही शांत रहो मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम हर्ट हो जाओ फिर मैं उसे पैसे कहता हूँ यह मैं तुम्हें पसंद करने लगाओ मैं तुम्हारे पैर में भी बढ़ सकता हूँ मैं उसे flood करता हूँ और वो भी ज़रा comfortable होती है और सब पैसे मुझे दे देती है इसके बाद वहाँ से निकल जाता हूँ चुब वो इस पर थोड़ा भी believe नहीं करती forest भी कहता है यह मैं मज़ा की कर रहा था इसके बाद हमें direct to john hunt दिखाया जाता है यह जो time period चल रहा है 1981 का चल रहा है यहाँ और एक robbery forest नहीं की है जो robbery हुई थी उसके वो सब details ले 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 थे और यह फिर से station पर आ जाते है आज जौन का 40th पड़े होता है तो उसके सब colleagues इसको celebrate करते है यह जब सुबा घर आता है तब हमें इसकी family दिखती है इसके एक wife होती है उसके दो बच्चे होते है इसका birthday यह सुबा आज मनाने वाले होते है इसके लिए अच्छे सा गेक वेगरा उन्हाने लाय हो होता है यह एक अच्छे सी happy family होती है नेक दिन अपने बच्चों को लेकर hunt एक bank में आता है उसके बच्चों का ही bank में कुछ काम होता है इसलों उनको वे लेकर आयो होता है अब हमें दिखता है कि forest दो और बुड़े लोगों के साथ है यह जो थी यह पूरी team थी नेकि यह दो बुड़े लोग और forest यह दिनों मिलकर यह bank लुटते थे forest के जो friends थे कुछ बड़ा करना हो तो उसे help करते थे वरना वह information वेगरा निकालते थे अब हमें दिखता है कि hunt जिस bank में आया हुआ है वह आ forest टकर आया है forest फिर अंदर जाता है मैनेजर से वो बात करता है मैनेजर को वो गन दिखाता है मैनेजर को कहता है कि तुम्हें अब बहुत ही शान्त रहने है उसे एक बैग देता है और उस बैग में सब पैसे उसे रखने के लिए कहता है hunt बैग में होता है पर टकर को मैनेजर सब पैसे निकाल कर शांदी से दे देता है किसी को कुछ पता भी नहीं चलता जब टकर बाहर आता है और निकल जाता है तब मैनेजर डोर बन कर लेता है अब हंट को पता चलता है कि यहां रॉबरी हुई है सब पूलिस ओफिसर सेगरा सब वहाँ आते हैं और हंट का बहुत ही मज़ाक उड़ाया जाता है वो ही था पर वो रॉबर को स्पॉट नहीं कर बाया रात में हंट अपने वाइफ के साथ नियूस देख रहा होता है नियूस पर इस रॉबरी के बार में घुज भी नहीं होता याने कि लोगों को इससे कुछ भी फ़रक नहीं पड़ता हंट की वाइफ उसे मोटिवेट करती है और कहीती है कि तुम उससे पकड़ लोगे तुम्हें इसे फरक पड़ता है और एक ना एक दिन तुम इसे पकड़ी लोगे अब हमें इसके बाद जोल और फोरेस्ट मिल रहे है यह दिखता है यह उनके पहली ओफिशल डेट होती है जोलों से पुछती है कि तुम्हारे सेल्स का बिजनेस कैसा चल रहा है यह कहता है कि मैं रीजन का टॉप फाइव सेल्समेन हो जोल बोलती है कि मैं तुम्हारे एक भी वर्ड पर विलिव नहीं करती है जब पहली बार मिले थे तो टकर के एयर में हेड़फोन्स थे यह बुछती है तुम्हारे हेरिंग एड कहा है टकर प्रिटेंड करता है कि उसे कुछ सुनाय नहीं दे रहा यह दोनों फिर हसने लग जाते है डिटेक्टिव हंड अब इन्वेस्टेशन स्टार्ट कर देता है थोड़ी सी फाइस निकालता है सिमिलर जो रॉबरी होती है इनको ट्रैक करता है एक ऐसी केस उसे मिल जाती है और वहाँ का जो शेरिफ पता है उसे वो कॉल करकर जब इस बारे में बोलता है तो शेरिफ कहता है कि मेरे वाइफ की एक फ्रेंड थी उसने में यही पता है था कि इसी टाइप की एक रॉबरी होई थी अब यहां हंड को पता चलता है कि फॉरेस्ट ने इस तरह की बहुत सारे रोबरीज ची है यह अभ इसके पीछे लग जाता है बहुत सारे फाइल सवीडर निकालते है इसे फिर पता चलता है कि पूरे दो साल में इसने 93 रोबरीज की है हंड हाथ दोकर अब Forrest की बिछे लगा हुआ है हमें Forrest वार एक बैंग में आया हुआ दिखता है वा एक लेड़की हुथी है जिसको जाकर कहता है कि सब पैसे अब मुझे दे दो उसे कुछ भी आवाज करने के लिए ना कह रहा हुता है ये वैसे देते देते रोने लग जाती है Forrest केता है कि प्लीज रो मत क्यों तुम रो रही हो ये लड़की कहती है कि आज मेरा पहला दिन है Forrest केता है कि हर एक चीज़ का पहला दिन तो होना ही चाहिए वो एक अच्छा जॉब करी है ये कहकर उसे वहाँ से चला जाता है हमें देखता है कि बहुत सारी इन्वेस्टिकेशन हंड करता है चाहा भी रोबरी हुई होती है तो उन लोगों से वो मिलता है ये सब लोग कहती है कि Forrest जो था वो ये जंडलमेन था वो बहुत ही polite था और बहुत ही अच्छा आदमी था जो अभी अभी बैंक के लेड़ी थी वो इसे कहती है कि वो बहुत ही मुझे खुश लग रहा था अब मैं दिखता है कि जोल के घर पर Forrest आया हुआ है जोल के बहुत ही बड़ी लाइंड होती है और वहाँ बड़ा सा घर होता है अपनी पूरी लाइंड जोल उसे दिखाती है उसके होरसेस वगरा भी दिखाती है Forrest उससे पुशता है कि क्या ये पूरी तुम्हारी लाइंड है ये कहती है कि मेरी ही है पर ये आप बैंक के पास है अगर जोल ने ये लाइंड सेल कर दी तो उसे इसके बहुत सारे पैसे मिल सकते है चो करज़ा उस पर बैंक का है ये भी चुकता हो सकता है इसके जो बच्चे है ये उसे यही कहते रहते है जोल ये मानने नहीं वाली होती है उसे यहाँ रहना अच्छा लगता है यह बोलती है यह बच्चों को मैं कहती हूँ कि वो यहाँ आकर है वो मुझे हेल्प कर सकते है जुल फिर Forrest से बुछती है कि क्या तुमने कभी शादी की है Forrest कहता है कि मैं जब यंग था तब मैंने शादी की थी उसके बच्चों के बारे में बुछती है Forrest कहता है कि मैंसे बच्चे वेकरा कोई भी नहीं है हम नेकसर में हम दिखता है कि Forrest जिस जगा पर स्टोरी करता है तो वो सब हंड ने अब जान ली होती है वो उसमें एक पैटन क्रेट कर रहा होता है अब फिर से Forrest रॉबरी करने वाला है ये दिखता है एक बड़ी से बैंक होती है जिसमें वो अब रॉबरी करने वाला होता है उसके जो सब फ्रेंड्स होते है इस पर नज़र रख रहे होते है हब Forrest और उसके दो फ्रेंड्स ये मिलकर अब सिर्फ बैंक ही नहीं लूटने वाले होते है तो उसमें इसका जो फोल्ट होता है उसमें बहुत सारा सोना वेकरा होते है ये सब वो लूटने वाले होते है इन सब को डाउट हो रहा होता है कि क्या है ये सचमुश में ये कर पाएंगे फोलरेश कहता है कि हां ये मैं कर सकता हूँ उसमें से एक फ्रेंड कहता है कि last time हम success नहीं हुए थे फोलरेश कहता है कि अब मुझे experience आ गया है अब मुझे पदा है कि मुझे क्या करना है रात में फोलरेश जो अगो call कर रहा है अभी भी वो कैसी है, क्या कर रही है यह सब उससे पूछता है यह जल्दी एक दूसरे से मिलने वाले होते है रात में Forrest जब अपने रूम में होता है तो देखता है कि Hunt की इंटर्वियू चल रही है कि इंटर्वियू जे है, यह robbery के बारे में ही है Forrest इसमें बहुत इंटरेस्टेड हो जाता है अब हमें डारेक्ली robbery हो चुकी है, यह दिखाई देता है इस बैंक की जो manager थी है, इसे बात कर रहा होता है यह robbery ज़रा unsuccessful हो चुकी है बहुत सारे पैसे वही पड़े हुए होते है इस bank का जो गार था, यह Forrest और उसके friend की बीचे भागा था इसने दो गोलिया चलाई थी हमें दिखता है कि Forrest के friend को यह गोली लग गई होती है Forrest का friend कहता है कि हमने एक पुरा काम करी लिया था थोड़े से के लिए गड़बड हो गई Forrest बोलता है कि हमने वैसे भी अच्छे से किया है उसके डिक्के में बहुत जारे पैसे और गोल्ड भी हमें दिखता है अब next in में हम दिखते है कि हंड ने Forrest के about बहुत जारी information निकल वाली है वो एक बहुत ही अच्छा काम करा है और अब Bureau को यह पता चल चुका है यानि कि FBI है FBI भी A Forest को ढूणना चाती है कि हंड के पास आती है और खेती है कि तुमने जो सब काम किया है यह सब की details मुझे दे दो हम अच्छे से इसे ढूण सकते हैं हंड को यह अच्छा नहीं लगता हंड कहता है कि मैंने उसे अल्मोज ढूण दिलिया है और लास्ट में तुम उसे बस्ट करोगे यह उसे अच्छा नहीं लगता पर हमें पता है कि जैसे यह FBI है तो FBI से कोई ना नहीं कह सकता यह case FBI के पास आ जाती है हंड के बच्चों को जब पता चलता है कि हंड से case अब चली गई है तो उसके बच्चे उसे समझाने के लिए कहते है कि जो FBI के लोग है यह भी यहीं चाहते है कि forest पकड़ा जाए तो इसमें कुछ गलत नहीं है Nixon में हंड पूली स्टेशन पे होता है उसके mail में उसे एक photo मिलता है यह forest टकर का photo होता है forest इसके साथ खेल खेलना चाहता है तो उसका यह यंग photo उसने उसे भीज़ दिया होता है Nixon में हमें forest जूल के पास आया हुआ दिखता है जूल horse ride कर रहे होती है तो उससे पुछती ही कि अगर तुमें करना है तो तुम कर सकते हो forest होड से थोड़ा सा डरता है यह कहता है कि next time मैं करने वाल हूँ यह उसके मरने के पहले जो सब चीज़े करनी है इसके list पर होता है जूल और forest अब बात कर रहे होते हैं जूल फिर इसे खेल दी कि मेरे पच्चे और मेरे पती था मेरे जो family थी यह perfect थी और at least मुझे perfect लगती थी मुझे लगा था कि मैं बहुत ही खुश हूँ पर जो time था यह आखे चलता गया और मुझे लगता गया कि मुझे जो सब चीज़े करनी थी यह सब रहे गई है मेरे पती की जब death हो गई तब मुझे लगा कि मुझे जो सब चीज़े करनी है वो अब मुझे करना start कर देना चाहिए हर बार जब मैं door close कर दी थी तब मुझे लगता था कि मेरे life के door close हो रहे है इसलिए अब मैं सही से जीना चाहती हूँ forest कहता है कि कभी भी मुझे लगता है कि door close हो गया है तो वो window को में तोड़ देता हूँ और वहाँ से भाहर निकल जाता हूँ और जिस तरह से life जीता है इस बारे में वो केह रहा होता है forest कहता है कि 10 साल का forest अगर मुझे देखेगा और वो जब proud होगा तो भी मुझे लगता है कि मैं side track पर हूँ जूल कहती है कि क्या वो तुम पर proud है कहता है कि दिन बाद दिन वो close आता जा रहा है forest अपने काम से बहुत ही खुश होता है उसे कभी भी कोई भी गम नहीं होता अब नेक सिन में हम देखते है कि forest bank में आया हुआ है पर इस बार ये bank को लूटने नहीं वाला होता जूल पर जो भी सब कर्जा है यह वो pay करने वाला है ये bank की manager कहती है कि दुमें कर सकते हो पर इसके जूल की sign लगने वाली है forest कहते है कि without sign क्या यह हो सकता है यह से मना कर देती है यह उसे अलग-अलग question पुछता है पर इसका कोई भी way नहीं होता कि जूल को पता ना चल सके इसके बाद हम देखते है कि हंट एक घर पर आया हुआ है forest ने अपनी photo जे पेजी थी तो इसकी family track करते करते forest की एक बेटी भी है उसके पास हो आ चुका है forest की बेटी एक middle age human है और इसका बेटा भी है हंट जब इसे forest के बारे में पुछता है तो कही थी कभी मैंने उससे देखा नहीं है मेरी मदर जो थी है हमसे हमेशा चुपा कर रखती थी कि हमारे father क्या करते है अलग-अलग stories वो हमें सुनाती थी जब हम 15 साल के थे तब forest जेल से बाहर आने वाला था मेरी मदर को लगा कि हो मिलने के लिए आ सकता है तो इसलिए सच सच सब कुछ मुझे उसने बता दिया था forest को बेटी को forest से कुछ भी लेना देना नहीं चाहिए होता वो कहती है कि अगर वो पकड़ा भी गया तो मैं उसकी as a relative उसे लेने नहीं आने वाली हन कहता है कि तुम्हें कोई भी जरूत नहीं पड़ेगी इसके बाद हम देखते है कि forest और जोल एक जगा पर शॉपिंग करने के लिए आये हुए होते है forest जोल के लिए एक बैंगल ले रहा होता है यह बैंगल जब वो देखते है तो जोल को एक बहुत ही पसना आता है forest इस टोर के बारे में सब को जान रहा होता है जब राइट मुमेंट आता है तो जोल को बाहर लेकर आता है यह जो बैंगल है यह इसने चोरी किया है जो लिस पर हसने लग जाती है और इसे गलत लगता है यह फिर वापस आती है और Forrest को उसके लिए बाय करने के लिए कियती है नेक सिन में हम देखते है कि Hunt अब Forrest के लॉयर के पास आ चुका है Forrest जब जब ज़रा यंग था तब उसे इस लॉयर ने रिप्रिजेंट किया था इस लॉयर को Forrest के बारे में बात करना बहुत ही अच्छा लगता है इसे लगता है कि Forrest बहुत ही इंट्रेस्टिंग आत्मी है वो जब से 13 साल का था तब से वो चोरी कर रहा है इसके बाद 18 जेल तोड़ कर ये निकल चुका है एक बार तो वो आइलन में था उसने एक छोटी सी बोड बनाई थी और उस बोड पर वो बहाँ से भाग गया था ये लॉयर कहता है कि उसके लाइफ के बहुत जारे स्टोरिज उसने मुझे बताई है ये जो उसने सब रॉबरीज वगरा सब कुछ की है तो इसमें उसने कभी भी गन नहीं चलाई उसके पास गन दो थी पर कभी उसने चलाई नहीं है आज तक किसी को भी उसने हट नहीं किया है लॉयर कहता है कि जब मैं उससे बात कर रहा था तो मुझे लगा कि वो अपने काम से बहुत ही प्यार करता है मैंने उससे बूचा कि अगर तुम्हें रोजी रोटी नहीं कमानी है तो तुम कुछ अलग काम कर सकते हो फोरेश ने मुझे कहा कि मुझे सिर्व जिनने के लिए काम नहीं करना मुझे सच मुच में ये जो लाइफ है ये अच्छी तरीके से जिनी है वो जब चोरी करता है तो उसे अलाइव महसुस होता है हंट अपने घर अपनी वाइफ के पास आता है तो वो कहता है कि मैंने उसे अब ढून लिया है वो क्या है किस तरह का आदमी है ये मुझे पता चल चुका है इसके वाइफ कहती है तुम उसे जरूर ढून लोंगे आज हंट का ज़रा मोड अच्छा होता है वो अपने वाइफ को लेकर कही डिनर के लिए बाहर जाना चाता है वो फिर दोने एक रेश्टारन में आ जाते है यही में दिखता है कि वाहाँ प्रेस्ट भी आ चुका है जब हंट टॉरेट किल जाता है तो फोरेस्ट उसकी पीछी पीचा जाता है वो कहता है कि मैं तो तुमें पेचानता हूँ मैंने तुम्हें टीवी पर देखा था वो उसे बुशता है कि क्या तुम उसे ढूंड रहे हो हन कहता है कि मैं क्लोज हूँ फॉरेस्ट फिर हन की अच्छे सी कॉलर लगाता है वो कहता है कि अगर तुम शाफ दिखोगे तुम लाइफ में बहुत ही तरकी कर सकते हो लोग को लगता है कि तुम जो कर रहे हो यह तुम सही कर रहे हो अगर तुम जो कर रहे हो उसके बारे में तुमें क्ल्यू भी नहीं होगा तब ही लगता है कि तुम बहुत ही कॉन्फिटन्ट हो हंट को मौलब होता है कि यह फोरेस्ट है यह से कहता है कि मुझे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ और उसका नाम भी हो लेता है फोरेस्ट सिर्फ वहाँ से चला जाता है और हंट उसका पीछा नहीं करता उससे सिर्फ उसके बारे में इंफोर्मेशन निकलवानी थी Forrest जो है किसी को hurt नहीं कहता तो उसे इससे ज़्यादा कुछ problem नहीं है इस case को अब वो छोड़ कर आगे अपने life में बढ़ सकता है Jool और Forrest जब घर आ रहे होते है तो Forrest कुछ लेने के लिए बाहर निकलता है Jool उसकी गाड़ी में एक gun देखती है उसे आप थोड़ा थोड़ा बिली होने लग जाता है कि जो Forrest कह रहा था ये सही कह रहा था वो सचमुच में rubber हो सकता है Jool जब घर पर आती है तो accept करने के लिए ready नहीं होती उसे आप Forrest से पैर हो चुका होता है Forrest ने उसे घर पर छोड़ दिया हता है Jool अंदर चले जाती है पर थोड़ी देर बाद वापस आकर Forrest फेस से उसके डोर पर खटकटाता है ये दोनों एक दूसरे को किस करते है उसके पास Forrest वहाँ से चला जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि पिचा छोड़वा कर निकल पहुचता है पुलिस अब Jool को भी ट्रैक कर लेते उसके घर पर आने वाले होते तो इसलिए Forrest अब अपने आपको पकड़वा लेता है हन को जब ये न्यूज मिलती है तो आप Forrest से मिलने के लिए आता है Forrest एक रॉबरी पर उसके लिए एक नोट छोड़ कर गया था ये नोट वो उसे वापस कर देता है इसके बाद हम देखते है कि Forrest जेल में है और उसे मिलने के लिए जूज आई हुई है जूल उसे कहती है कि वो बहुत सारे क्वेशन्स मुझे पूच रहे थे वो मुझे से पूच रहे थे कि क्या मैं तुम्हें जानती हूँ मैंने उसे अपकोस नहीं कहा था Forrest फिर उसे एक कागद देता है इस पर सब डेट से करा लिखे होती है और डिस्क्रिप्शन होता है जिस जिस जेल से वो छोट कर बाहर निकला था इस सब के नाम उस पर लिखे होती है इस पर और एक नमबर बना होता है तो जूल से बुझती है कि ये क्या है ये क्यों ब्लैंक है Forrest कहता है कि best में last के लिए बचा कर रखना चाहता हूँ यानि कि ये जिल भी वो तोड़ कर जा सकता है जूल से कहती है कि इस बार ऐसा मत करो इस बार तुम यही रहो किस-किस तरह से वो फरार हुआ था या ऐसा वो में दिखता है एक बार वो खेड़के से बाहर निकल गया था एक बार जब वो जेल में था एक बार laundry में और एक बार boat से इस तरह से अलग-अलग तरीके से वो जेल से निकल जाता था अब हमें दीखता है कि forest की जो सजा है वो अब खतम हो चुकी है उसे लेने के लिए jool आती है jool उसे अपने घर पर लेकर आती है उसे कहती है कि जितनी भी time तोग तुम्हें यहा रहना है तुम्हें यहा रह सकते हो तुम्हें यहा रहने में कोई भी problem नहीं है forest jool के घर में एक sign देखता है जिसने एक घर बनवाय है यह उसकी sign होती है जिस तरह से artist अपनी legacy छोड़ कर गया है उसी तरह से forest भी अपनी legacy छोड़ कर जा सकता है वो जो काम करता है यह उसे पसंद आता है जूल के साथ वो एक अच्छी lifestyle जी सकता है जूल और वो movies में जाते है जूल के farm में उचलते है जूल के साथ एक अच्छी से lifestyle जी सकता है पर यह उसे नहीं करना जल्दी में वापस आ जाओंगा और फिर बाहर निकल जाता है वो फिर हंड को कॉल लगता है हंड उसे भुशता है कि क्या सब कुछ ठीक है फोरेश कहता है कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा उसी दिन फोरेश्ट चार रॉबरीज करता है इसके बाद वो पकड़ा गया था जिस बुलिस ने उसे पकड़ा था तो उनसे जब पूछा गया तो फॉरेज के साथ था तो उन्होंने बताया था कि जब वो पकड़ा गया था तो उसके फेस पस स्माइल थी यानि कि जब वो पकड़ा गया था तो बहुत ही खुश था क्योंकि अभी-अभी उसने successful robberies की थी अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाऊगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं इस तरह से बहुत सारी movies लेकर आदे रहे तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon भे दवाना मत भूलें यहीं कि आपको सब movies मिलती रहे वेसे मिलेंगे एक नई movie के साथ सब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखें